हेलो फ्यूचर ऑफिसर्स, सुन के अच्छा लगा? बिल्कुल जी, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आने वाले समय में आईएएस बनेंगे, है ना, और अपने अपने कार्यभार को संभालेंगे और देश की प्रगति में अपना योगदान देंगे। तो how will you start, मतलब कहने का मतलब है, देखो आज का मेरा टॉपिक ना मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, थोड़ा सा मिसलेनियस टॉपिक है, बट इसकी बात बाद में करेंगे। बट पहले मैं क्या बात करने वाला हूँ कि आप कैसे करेंगे, how will you qualify CSAT। भाई CSAT 2024 को हम कैसे टारगेट करेंगे? भाई हम टारगेट तो कर रहे हैं, क्या हमारी डायरेक्शन सही है? मैं हमेशा देखो दो तीन बातें पूछता हूं आपसे शुरू में, क्या डायरेक्शन सही है हमारी? अच्छा, अगर हमारी डायरेक्शन सही है तो क्या हमारा पाथ सही है? क्योंकि पाथ पे ही सही डायरेक्शन होगी ना। कहने का मतलब क्या है, सीधी सी बात यह है कि जो बात हमने एक्वायर कर रखा है, जिस पे हम चल रहे हैं, वो क्या उस पर चल के CSAT मिलेगा, क्वालिफाई हो जाएगा इजीली? मतलब मैं बात करूंगा भाई वो sixty seven sixty eight marks की बात नहीं करूँ, मैं करूँगा अराउंड नाइन्टी टू हंड्रेड मार्क्स की। अगर थोड़ा अच्छा पढ़ लोगे तो हंड्रेड प्लस, यानी जिस दिन आप एग्जाम दे के आओ ना, उस दिन आपके चेहरे पे एक हंसी हो, आपके चेहरे पे एक मुस्कुराहट हो कि हाँ मेरा एग्जाम अच्छा हुआ और मुझे बढ़िया तरीके से कर दिया मैंने, ठीक है। तो क्या क्या ज़रूरी है, what is important for that target, एक टारगेट बेस्ड स्टडीज। आप कहोगे टारगेट बेस्ड स्टडी बहुत ज़रूरी है, इसकी चर्चा भी करेंगे किसी वीडियो में, छोटी सी वीडियो डालूंगा कि टारगेट बेस्ड स्टडीज कैसे आपको आगे लेके जा सकती है, ठीक है। देखिए, अगर आप अभी भी CSAT करने की सोच रहे हैं, सिर्फ अब तो सोचा ही किया नहीं है, तो अभी भी टाइम में कर लो। ये ना हो कि कुछ समय के बाद एक्सेस प्रेशर आ जाए, क्योंकि जीएस भी पढ़नी है और साथ में CSAT भी करना है, तो ऐसा ना हो कि CSAT के चक्कर में जीएस भी रह जाए और CSAT तो क्वालिफाई होना, वहाँ पे जीएस वाला पेपर भी ना निकले, तो दोहरी मार जाएगी, क्योंकि दोनों में क्वालिफाई करना जरूरी है, एक में भी रह गया तो काम नहीं चलेगा। क्लियर है? चलिए भाई देखिए जरा कोर्स डिटेल मैं बात कर लूँ। बेसिकली मेरे पास जो, अ, UPSC CSAT का न्यू मेरे पास बैच है, उसकी डिटेल्स क्या है मेरे पास। देखिए बेसिकली इसकी टाइमिंग्स क्या है, तीन से लेकर साढ़े चार डेली नहीं, ये मेरे पास four days a week batch है, मतलब एक हफ्ते में चार दिन, ठीक है। टोटल लेक्चर्स कितने मेरे पास, एक सौ अस्सी से ज़्यादा मेरे पास लेक्चर्स हैं यहाँ पे, ठीक है। ये एक सौ अस्सी लेक्चर्स मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किए, पार्ट ए हो गया और पार्ट बी हो गया। पार्ट ए में लगभग नब्बे लेक्चर और पार्ट बी में क्या है, नब्बे प्लस लेक्चर। समझो पहले इस बैच को, क्यों ये बैच, एक्चुअली इसका नाम ही मैंने जीरो टू हीरो रखा है।
मैंने इसको नाम ही जीरो टू हीरो रखा। भाई क्यों रखा है जीरो टू हीरो? मैंने जीरो टू हीरो इसलिए रखा है ताकि हम एक प्रॉपर प्लानिंग से चल सकें और हम वो पाथ, वो डायरेक्शन मेंशन कर सकें, वो उस पाथ डायरेक्शन में चल सकें जहां से हम CSAT के डर को ही खत्म कर दें, हटा ही दें। ठीक है, देखो एक्चुअली ये नब्बे, ये जो नाइन्टी परसेंट लेक्चर्स है ना, वो ये है, ये जो आपका पार्ट बी है, ये प्री अपलोडेड लेक्चर्स हैं, शेड्यूल्ड है। जैसे प्रीवियस ईयर लेक्चर कितने आपके पास पंद्रह, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने fifty plus, live mentorship session कितने आपके पास थर्टी प्लस। क्लियर? और बेसिकली अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पे क्या है, जो पार्ट ए वाला नब्बे उसमें क्या देखो, ये मिल रहा है मुझे लाइव बैच है, ठीक है, ये आपका ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन है, ये स्टूडेंट्स आपका ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन है, तो आप इसको घर बैठ के भी प्रिपेयर कर सकते हैं ऑनलाइन, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया वो सारा आपको बताया हुआ है, या आप हमारे हेड सेंटर मोहाली में आके भी इसको एंजॉय कर सकते हैं, because enjoy कर रहे हैं बच्चे कि सर ऐसे भी CSAT पढ़ सकते हैं, ऐसी भी तैयारी हो सकती है, तो it's a mind blowing batch, बहुत अच्छा बैच है ये, बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स है, कहने का मतलब है। क्लियर? देखिए नेक्स्ट देखिए क्या, नब्बे की बात करें, पचास क्वांट, इसके अंदर जो नब्बे लेक्चर्स मेरे डेडिकेटेड CSAT के, उसमें पचास, लगभग पचास से थोड़े से ज़्यादा आपको क्वांट के लेक्चर है, पच्चीस लॉजिकल के और पंद्रह आपके पास इंग्लिश के लेक्चर देखने को मिलेंगे इसमें मुझे। ठीक है, नेक्स्ट देखो, ये होगी भाई लेक्चर्स की बात। इसको छोड़ के क्या मिल रहा है, कैसे पता चलेगा लेक्चर कौन सा किस दिन है? यहाँ पे आ रहा तो ठीक है, अगर वर्बली मैं बोलूँ घर पे बैठ के कैसे पता चलेगा? देखो आपके पास क्या है, आपको वीकली शेड्यूल मिलेगा। आपको क्या मिलेगा इसका, इसका वीकली शेड्यूल आपको मिलने वाला है। <coughs> सबसे पहले उसमें क्या होगा, आपका लेक्चर प्लान होगा, आपको लेक्चर शो होगा भाई इस दिन ये लेक्चर जाना है, ठीक है, इस दिन ये लेक्चर जाना है। सबसे पहले क्या होगा भाई, उस लेक्चर की पीडीएफ लगी मिलेगी आपको, उस लेक्चर की पीडीएफ लगी मिलेगी लेक्चर के ठीक नीचे आपको, ठीक है। नंबर दो पे क्या मिलेगा आपको, रिसोर्सेज मिलेंगे। और नंबर तीन पे क्या मिलने वाला आपको, lecture PDF, resources and practice sheet. ये तीन चीजें हैं जो प्लान तौर पे आपको उस पर्टिकुलर लेक्चर में मिलेंगी। अब कैसे, किस कैसे मिलेंगी, पीडीएफ मिलेगी। देखो लेक्चर पीडीएफ क्या होगी, जो हमने लेक्चर में पढ़ना है वो उस लेक्चर में बताया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, रिसोर्सेज। रिसोर्सेज क्या पार्ट होगा, रिसोर्सेज मेरे चैप्टर का वो पार्ट है जिसमें कुछ थ्योरी हो सकती है, कुछ वन लाइनर हो सकते हैं, कुछ डेफिनेशंस हो सकती है, कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं फॉर the, जो चैप्टर को अंडरस्टैंड करने में मदद करें। और नंबर तीन पे क्या है, practice sheet. What about practice sheet? Practice sheet क्या होगा, प्रैक्टिस शीट मेरा वो डेटा होगा जहां पे, प्रैक्टिस शीट मेरा वो डेटा होगा जहां पे क्या होगा, जहां पे मैं कुछ क्वेश्चंस, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस दूंगा आपको घर से प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। क्लियर होगी बात, ये चीजें यहाँ पे समझिए जरा, ठीक है। तो मेरे पास ये ऐसा बैच दिया हुआ है, ठीक है। और मेरे पास वीकली टेस्ट होगा, मेरे पास वीकली टेस्ट होगा किसका, हर संडे को एक पीएम पे मेरे पास वीकली टेस्ट होने वाला है। हर संडे को एक बजे मेरे पास वीकली टेस्ट होगा, या ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे भी आप देना चाहें दे सकते हैं। आप यहाँ पे आके देंगे तो वेल एंड गुड है, वरना घर बैठ के भी आपको शो हो जाएगा। क्लियर, हर संडे को एक बजे। और इसका सोल्यूशन मिलेगा मुझे वीडियो सोल्यूशन। क्लियर, मुझे क्या मिलेगा इसका वीडियो सोल्यूशन। क्लियर, तो चलिए चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। बहुत अच्छा लेक्चर है मैथमेटिकल ऑपरेशन का, ठीक है। बेसिकली मिसलेनियस है ये, इसके जितने क्वेश्चन करा रहा हूँ उतने कर लोगे, मोर देन सफिशिएंट है। बस बेसिकली मैं इसलिए करा रहा हूँ कि बाई चांस ऐसा क्वेश्चन अब तक आया नहीं, आ जाए तो आप कैसे टैकल करोगे, क्योंकि अब रिसेंटली देखा गया कि CSAT क्या कर रहा है, यूपीएससी क्या कर रहा है, नए ट्रेंड के क्वेश्चन लेके आ रहे हैं। तो अगर इस तरह के क्वेश्चन आ जाए, अभी तक आए नहीं है, मैं पहले ही बता दूँ आए नहीं है, बट एक बार आप देख लोगे ना लेक्चर, आपको बेसिकली पता चल जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं। These are miscellaneous question of UPSC CSAT। Clear, पहले बता दूँ आए नहीं है, आ सकते हैं, क्योंकि उसने एक्सेट्रा लिखा हुआ है सिलेबस के एंड में जब होगा एक्सेट्रा मतलब उसमें सब कुछ है, तो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी आएंगे। देखिए किस तरह के क्वेश्चन है। <coughs> नेक्स्ट क्या देखिए मेरे पास, नेक्स्ट है बेटा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक जो, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर, चलिए चलते हैं लेक्चर के पास। चलो देखो किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। ये मैथमेटिकल ऑपरेशन इस तरह के आपको क्वेश्चन देते हैं। बेसिकली बोर्ड मास के क्वेश्चन है ये, आप सिंप्लीफिकेशन के अंडर भी रख सकते हो इसको। बेसिकली ये बोर्ड मास के क्वेश्चन देखो क्या दिया मुझे, मुझे पहले एक एक्सप्रेशन दिया होगा कि twenty <coughs> multiply eight divided by eight minus four plus two, और मुझे बताना है इसकी वैल्यू बेसिकली क्या है। बेसिकली सिंप्लीफिकेशन के अंडर ही आप इसको बोर्ड मास या सिंप्लीफिकेशन के अंडर ही लगा के चलिए इसको। If multiply stand for addition, यानी ट्वेंटी पहले आया ऐसे आठ आठ चार दो और ये क्वेश्चन मार्क, ठीक है। Multiply stand for addition, multiply addition, so divide stand for subtraction, divide by subtraction है, ठीक है। अच्छा, plus stand for, plus stand for multiplication, मतलब यहां पे आएगा मल्टीप्लीकेशन, और नेक्स्ट क्या दिया, and minus stand for division, basically मुझे ये दिया हुआ है, ठीक है। तो चलो देखिए जरा, सो twenty plus eight minus eight by four into two, और ये बताना है भाई, देखो चार दूनी आठ, तो ये कितना आ गया मेरे पास, twenty plus eight minus four, ये कितना हुआ ट्वेंटी फोर, ये ऐसे कर लो, eight minus four four, twenty plus four is equal to कितना आ गया फोर, यानी ट्वेंटी फोर, ऑप्शन नंबर सी मेरा बिल्कुल सही उत्तर है। तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल अगर मैं कहूँ थोड़ा सा हटके बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को इस तरह के क्वेश्चंस के लिए। जल्दी से नोट कीजिए इसको। <coughs> चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। <coughs> चलिए, Q means add to, J means multiply by, T means subtraction from and K means divided by, then thirty K two Q three J six T five. <coughs> इसकी वैल्यू क्या होगी? मतलब क्या है, thirty K two Q three J six T five. Basically ये बेसिक बोर्ड मास के क्वेश्चन है, बस मुझे यहाँ पे कुछ सिंबल्स दिए होते हैं और सिंबल का कुछ नाम दिया होता है, दैट्स इट, इतना सा है। तो थर्टी के टू, के की वैल्यू क्या है मेरे पास, अगर मैं बेसिकली बात करूँ, के मीन्स डिवाइडेड बाय, तो thirty K means divided by, divided by two. अच्छा, Q means, Q means add two plus three, J means multiply by, J का मतलब क्या है मल्टीप्लाई बाय सिक्स, और टी का मतलब टी मीन्स सब्ट्रैक्शन फ्रॉम। मतलब बेसिकली मुझे ये एक्सप्रेशन दिया है और इस एक्सप्रेशन को मुझे अब आगे सॉल्व करना है, बेसिकली जो मुझे दिया गया है क्वेश्चन के अराउंड। क्लियर? तो जल्दी से आप इसको करिए, सॉल्व करिए, फटाफट बताइए क्या आंसर आ रहा है और कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा जल्दी से। देखो एक बात समझो जरा, जब आप बोर्ड मास लगाते हो ना, समझो पहले कैसे करना है। ये हो गया ब्रैकेट ऑफ मतलब मल्टीप्लाई, ये हो गया डिवीजन आपका, ये हो गया आपका मल्टीप्लाई अगेन, ये addition and subtraction. Basically of का मतलब भी मल्टीप्लाई है और आपके पास एम का मतलब भी मल्टीप्लाई। बट एक बात याद रखिए, ऑफ वाले मल्टीप्लाई को हमेशा प्रेफरेंस दी जाएगी अगर बेसिकली बोर्ड मास में हो। अगर ये चीज नहीं है, अगर ये सिर्फ चार सिंबल्स हैं तो पहले divide, multiply, plus and minus. तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे प्लस करो, उसे डिवाइड करो, तो थर्टी बाय टू प्लस, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ three into six minus five, क्योंकि डिवाइड के बाद क्या करना है मुझे मल्टीप्लाई करना है, then plus and minus. So ये कितना आ गया फिफ्टीन प्लस एटीन माइनस फाइव, तो ये कितना हो गया मेरे पास, देखो fifteen minus five ten, ten plus eighteen is how much, twenty eight is the right answer, जो कि ऑप्शन नंबर बी मुझे दिया गया साहब साहब। क्लियर? जल्दी से नोट कर लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। <coughs> चलिए, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को as well as a video. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। <coughs> चलिए स्टूडेंट्स, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, the following equation is incorrect, which two signs should be interchange to correct the equation. मतलब अब देखो इस तरह का क्वेश्चन भी मुझसे पूछा जा सकता है बेसिकली, कि मुझे <coughs> एक इक्वेशन दिया, देखो one, one divided by fourteen multiply thirty plus twenty minus ten is equal to twelve. वो ये कह रहा है कि मेरे पास कोई दो एक्सप्रेशंस हैं, जैसे एक्सप्रेशन मतलब सिंबल्स, जैसे प्लस और माइनस को इंटरचेंज कर दो। सेकंड में क्या कर रहा है, डिवाइड एंड मल्टीप्लाई को इंटरचेंज कर दो। थर्ड में क्या कर रहा है आपको, मल्टीप्लाई एंड माइनस को इंटरचेंज करो। फोर्थ क्या कर रहा है, प्लस एंड डिवाइड को इंटरचेंज करो। और देखो कि मेरे पास बेसिकली किस ये चेंज करने से आंसर मेरे पास ट्वेल्व बन रहा है, बाकी कुछ नहीं चेंज कर रहा। क्लियर? तो चलिए चलते हैं। देखो सबसे पहले क्या करना है, माइनस एंड प्लस। तो one divided by fourteen multiply thirty minus twenty plus ten. अच्छा एक स्टूडेंट्स बात बताइए मुझे आप, मुझे एक सिंपल सी बात आपसे जाननी है। देखो यहाँ पे वन बाय फोर्टीन आ गया, यानी ऐसे लिखूंगा one by fourteen into thirty है ना, आगे कुछ भी हो, ये कितना आ गया पंद्रह बटे सात आ गया, तो क्या है कभी कैंसिल आउट होगा? <coughs> नहीं। और कहीं पे भी मेरे पास सात नहीं है डिवाइड में, तो जब सात है ही नहीं तो जब मैं इसको सॉल्व भी नहीं कर सकता, तो क्या मेरा पहला आंसर गलत हो गया? यस, ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया। क्लियर? तो सिंपल सिंपल मुझे डिवीजन वाले मेथड से पता चली बात, ठीक है। नेक्स्ट देखिए जरा, चलो सेकंड मुझे चेक करना है, डिवाइड एंड <coughs> मल्टीप्लाई। देखो one multiply fourteen divided by thirty plus twenty minus ten is equal to twelve. क्या है ट्वेल्व आएगा? Let me check it. देखो यानी वन इंटू फोर्टीन बाय, यानी यहाँ पे फोर्टीन बाय थर्टी आ रहा है, ये कितना आ गया सात बटे पंद्रह आ गया ये भी। तो क्या कहीं पे और पंद्रह है? क्योंकि जब तक एक ही पंद्रह रहेगा मैं नहीं कर सकता। क्या पता ट्वेंटी थ्री बाई फिफ्टीन हो तो ऐड करके सात तेईस, तेईस बटे पंद्रह दो। क्लियर? तो इस केस में भी मैं पूरी तरह से नकारूंगा कि ये मेरा उत्तर नहीं आ सकता। आपको एंड में बताऊंगा अभी मैं किस तरह से आपने चेक करना है कि आपका जो आंसर है वो सही है गलत है। इन the sense मैं आपको बताऊंगा प्रॉपरली कि कैसे आप जल्दी से देख सकते हो। पहले मैं बता दूं आपको सॉल्व करके, then I will let you know कि भाई कैसे करेंगे इसको। क्लियर? चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्या है मेरे पास, मल्टीप्लाई एंड माइनस। सो, इससे भी नहीं आएगा, मल्टीप्लाई माइनस करके देखा। चलो वन यानी multiply and sorry multiply and minus, so one divided by fourteen minus thirty plus twenty into ten. देखो अभी भी मेरे पास आंसर गलत है, क्योंकि वन बाय फोर्टीन पहले करना पड़ेगा मुझे, मल्टीप्लाई अगर कर भी दोगे डिवीजन करना पड़ेगा, ये भी आंसर नहीं तो डेफिनेटली डी आंसर होगा। कई बार ऐसा भी हो सकता है, बट जल्दी से हम कैसे जानेंगे कि मेरा आंसर क्या है? पहले सॉल्व करके देखते हैं क्या सही भी है ये। Let me solve this, solve करके देखते हैं इसको। देखिए देखो वन मतलब मुझे प्लस और इस डिवीजन को करना है, यानी one plus fourteen into thirty divided by twenty minus ten. क्या ये मेरे पास क्या आ रहा है? मैंने बेसिकली ये देखना है। देखो one plus fourteen into thirty by twenty minus ten, मैंने इसको बेसिकली लिखा है अभी, मैंने डिवाइड नहीं किया, लिखा है भाई। जीरो से जीरो कटा, सात यानी one plus twenty one minus of ten, तो ये कितना हो गया मेरे पास ट्वेंटी टू माइनस टेन कितना आ गया, twelve is the right answer. तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो गया। बट ये तो एक तरह से मैंने क्या किया, मैंने एक क्वेश्चन को चार बार सॉल्व कर लिया स्टूडेंट्स, है ना। मैं चुटकी बजाते कैसे पता करूंगा कि इसका आंसर डी है। देखो मैं आपको बिल्कुल सिंपल सा मेथड बताता हूं, उसको जरा चेक कीजिएगा। देखो मुझे दिया गया है <coughs> one divided by fourteen into thirty plus twenty minus ten, ये दिया। देखो सबसे पहले प्लस एंड माइनस, मेरे को साफ साफ दिख रहा है कि मैं एक को फोर्टीन से डिवाइड कर ही नहीं सकता, कभी कटेगा नहीं। तो प्लस और माइनस को अगर आप इंटरचेंज कर भी दोगे तो आपका आंसर नहीं आने वाला, ठीक है। नेक्स्ट देखो divide and multiply, second case में क्या होगा, ये one into fourteen divided by thirty, ऐसा कुछ आ गया ना। अब फोर्टीन बाय थर्टी ये भी नहीं कट रहा, तो ये मेरा आंसर गलत हो गया। सोचे देखो, बिल्कुल एक नजर में आप देख सकते हो कि आपका आंसर सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। मैं एक नजर की बात करता हूं। नेक्स्ट क्या है, multiply and minus, multiply and minus. अब यहाँ पे डिवाइड ही नहीं हो रहा तो क्या होगा, फिर ये भी आंसर गलत। ऑप्शन नंबर डी सॉल्व करके देखने की जरूरत नहीं है। मैंने शुरू में सिर्फ सॉल्व इसलिए कराया कि आपको अच्छे से पता चले कि किस तरीके से क्वेश्चन को आपने एक्चुअली मॉडरेट करना है, लेके जाना है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट भी ऐसा ही कुछ बताइए जरा। टेन इंटू फोर, अब वो तकनीक लगाएंगे भाई, वही वही वाली टेक्निक लगाएंगे जो हमने पिछले क्वेश्चन में देखी थी। क्या दिया, ten multiply four plus five minus thirty divided by six is equal to thirty one. ये मुझे निकालना है, ये मुझे फाइंड आउट करना है, ठीक है। देखो अब टेन इंटू फोर, पहला क्या है, multiply and minus, multiply minus को कर दो आप इंटरचेंज, कुछ फायदा होएगा? हाँ, छह तीस बिल्कुल डिवाइड हो रहा है, मुझे लग रहा है यही आंसर हो सकता है। Multiply and minus, ten minus four plus five into thirty by six, thirty पे चेक करना मुझे, तो पाँच छः पंजा तीस आ गया, ठीक है। तो ये कितना हो गया, ten minus four plus five into five, ये कितना हो गया मेरे पास, ten minus four plus twenty five, पच्चीस प्लस दस पैंतीस, पैंतीस माइनस चार कितना हो गया <coughs> इकतीस। लो जी पहला ही ऑप्शन सही आ गया, मुझे चेक करना ही नहीं पड़ा, किस्मत अच्छी थी। क्लियर? तो ये क्वेश्चन काफी अच्छा था, काइंडली इसको नोट कीजिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। <coughs> जल्दी से नोट कीजिए। <coughs> चलिए स्टूडेंट्स, चलो एक ये थोड़ा सा एल्जेब्रिक सा क्वेश्चन है, बट काफी अच्छा क्वेश्चन है, तो मुझे लगा मैं भी आपको एक झलकी दे दूं कि अगर ऐसा क्वेश्चन भी आया तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो क्या दिया, ये बेसिकली एक न्यूमेरिकल एबिलिटी का क्वेश्चन बन सकता है कि आपको एक्सप्रेशन दिया हो, क्या एक्सप्रेशन दिया देखो, A plus B plus C is equal to thirteen, next क्या दिया, A square plus B square plus C square बराबर कितना सिक्सटी नाइन, और मुझे क्या निकालना है, A B plus B C plus of C A, ये मुझे फाइंड आउट करना है स्टूडेंट्स। क्लियर करिए इसको जरा, नोट कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा आपका। <coughs> दो तरीके हैं, जो बेस्ट लगे वो कर लेना, दो तरीके इस क्वेश्चन को करेंगे, जो आपको बेस्ट लग रहा है ना वो आप कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए देखो, सबसे पहली बात, मेरे पास एक ना फॉर्मूला होता है, अगर आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा हो, A plus B plus C का होल स्क्वायर, ये क्या होगा, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C, ये बेसिकली होगा मेरे पास, दिख रहा है? हाँ जी दिख रहा है। तो इसको सिंप्लीफाई करके कैसे लिखूंगा, A square B square plus C square plus two times of A B plus B C plus of C A, ठीक है। अच्छा, A plus B plus C इसका होल स्क्वायर, ये कितना है मेरे पास, थर्टीन है, थर्टीन का square is equal to A square plus B square plus C square कितना दिया है, sixty nine plus two times of A B plus B C plus of C A, ठीक है। ये कितना हो गया, one sixty nine minus of sixty nine is equal to two times of A B plus B C plus C A, तो ये कितना हो गया, हंड्रेड बाई टू, यानी कितना हो गया, फिफ्टी, फिफ्टी आ गया। बट क्या हर बार मैं इसी तरीके से क्वेश्चन को आरंभ करूंगा, स्टार्ट करूंगा, कैसे करूंगा? देखो क्या आप तक कोई और एक्सप्रेशन पूछ ले, मैं जस्ट बता रहा हूं कि इस तरह क्वेश्चन बनने लग गए हैं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत चांस लेके चलना पड़ेगा कि इस तरह क्वेश्चन भी आगे तो टैकल कैसे करोगे, ठीक है। अब ध्यान से देखो कि मेरे पास ए जमा बी जमा सी कितना दिया, तेरह दिए मेरे को, ठीक है। और अगर मैं इनका स्क्वायर करूं <coughs> यानी मेरे पास तीन स्क्वायर वैल्यूज हैं और उनका सम कितना दिया हुआ है, सिक्सटी नाइन। तीन स्क्वायर वैल्यूज हैं, इनका सम कितना दिया मुझे, सिक्सटी नाइन। इसका मतलब कोई तीन ऐसी वैल्यूज आएंगी मेरे पास जिनको जोड़ने पे सिक्सटी नाइन आना चाहिए। जब तक मैं मिटा रहा हूं ट्राई करो, जब तक मैं रब आउट कर रहा हूं इसको आप ट्राई कीजिए प्लीज, फिर मैं बताता हूं कैसे करना है।
<coughs> फिर मैं बताऊंगा इस छोटे से आपको अभी एक मिनट के अंदर अंदर कि कैसे आपको सपोज करनी है टर्म्स, ठीक है। देखो मेरे को 69 चाहिए, तो 69 से बड़े स्केयर तो छोड़ दो, मतलब 9 का स्केयर नहीं आएगा, 8 का स्केयर आ सकता है। देखो 8 का स्केयर आ सकता है, अगर मैं बेसिकली 8 का स्केयर करने गया, 8 का स्केयर कितना हो गया, 64 आ गया। अच्छा फिर जब 5 बचा, 2 का स्केयर कितना आ गया, 4 आ गया, और 1 का स्केयर 1 आ गया, आ गया। ये तो 69 बन गया, तो क्या 8 2 10 11 13 बन रहा है, तो ये मेरा खत्म हो गया। अब इसे छोटे स्केयर पे आओ, यानी 7 का स्केयर कितना हुआ आपके पास, 49, तो कितना बचा 20। 20 को ऐसे नंबर में तोड़ो जो दो परफेक्ट स्केयर हो, यानी 4 का स्केयर कितना होता है 16, और 2 का स्केयर कितना होता है मेरे पास 4, तो ये कितना हो गया, बन गया आपके पास 69। तो 7 4 11 2 13 भी बन रहा है, यानी ए की वैल्यू कितनी थी मेरे पास, ए की वैल्यू 7, बी की वैल्यू कितनी थी मेरे पास 4, और सी की वैल्यू कितनी थी 2। तो ये कितना हो गया मेरे पास, A B B C C ये निकालना है मुझे, ये आ गया 7 4 और 2, 7 गुना 4 प्लस 4 गुना 2 प्लस 2 गुना 7, ये कितना हो गया 28 प्लस 8 प्लस 18, 28, और sorry 14, 14 not 18, it's 14। तो ये कितना हो गया 22 और 28 कितना हो गया 50 हो गया। ये तो आंसर था। तो क्या जरूरत है लंबा चौड़ा करने की जब आप वैल्यूज को नॉर्मली कर सकते हो। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, इजी था ये। चलिए <coughs> एक और ऐसा ही छोटा सा एक्सप्रेशन वाला क्वेश्चन है, वो मैं लेके आया हूँ आपके लिए। काइंडली इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, कैसे करेंगे। देखो पहले देर देख लेते हैं क्या लिखा हो, A upon B is equal to चार बटे पाँच, B upon C is equal to पंद्रह बटे सोलह। मुझे निकालना है C square minus of A square upon C square plus of, ये मुझे फाइंड आउट करना है। काइंडली करें इसको, ट्राई कीजिए, बताइए, ट्राई करो इसको। देखो मुझे बेसिकली एक्सप्रेशन में सिर्फ सी और ए चाहिए, बी मुझे चाहिए ही नहीं। तो अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं, देखो अगर मैं ऐसे करूं A upon B into B upon C, यानी चार बटे पाँच मल्टीप्लाई पंद्रह बटे सोलह, कुछ ऐसा ही करना पड़ेगा। तो भाई इसको इससे मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करो, वो सॉरी काटिए, तो ए अपॉन सी कितना आ गया, चार चौके सोलह, पाँच तीन पंद्रह, कितना हो गया। तो ए अपॉन सी कितना हो गया मेरे पास, तीन बटे चार। इसको पी ले लो या ऐसे ही रहने दो, क्या दिक्कत है। सी कितना है, चार का स्क्वायर माइनस ऑफ तीन का स्क्वायर अपॉन चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, ये कितना हो गया? सोलह माइनस नौ अपॉन सोलह प्लस नौ, तो ये कितना आ गया? सात बटे पच्चीस, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही। तो दो थोड़े एक्सेप्शन क्वेश्चन थे जो लास्ट वाले मैंने कराए हैं, बट these are important. कुछ ऐसा पूछ ले तो आप कर पाएंगे, सिर्फ ये एक मोटो था, सिंप्लीफिकेशन के अंडर ये आते हैं। क्लियर? तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिए स्टूडेंट्स। क्लियर? चलिए देखिए नेक्स्ट मेरा क्या है, मैं फिर एक बार बता दूं आपको, जो हमारा बैच चल रहा है जीरो टू हीरो का, उसमें क्या है, आपके तीन से साढ़े चार तक लेक्चर हैं और आपके पास इसमें तीस मिनट का discussion section, discussion doubt session भी, जो मैं शायद वहां ना बता पाया, तो पाँच बजे तक का तीस मिनट आपको पूरे डाउट के लिए मिलते हैं, कोई डाउट होता पूछ सकते हैं। क्लियर? आपके चार दिन क्लासेस रहेंगी, टोटल एक सौ अस्सी से ज़्यादा लेक्चर हैं, वो किसमें नाइन्टी आपको ये मिलेंगे, नाइन्टी प्लस, और नाइन्टी लेक्चर जो आपको लाइव मिल रहा है वो पचास क्वांट के, पच्चीस लॉजिकल के और पंद्रह आपको इंग्लिश के लेक्चर्स मिल रहे हैं स्टूडेंट्स। ठीक है, आपको प्रीवियस ईयर लेक्चर मिलेंगे पंद्रह, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन मिलेंगे पचास प्लस, लाइव मेंटरशिप सेशन मिलेंगे आपको तीस से ज़्यादा। क्लियर? और पूरा शेड्यूल आपको वीकली पहले ही पता चल जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट था मेरे पास आपका व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, तो इसे भी आप ज्वाइन कीजिए। ठीक है, इन that मेरे पास है माइक्रो कोर्स, यानी माइक्रो कोर्स यानी माइक्रो कोर्स। <coughs> चलिए अब माइक्रो कोर्स क्या है, सबसे अच्छा ना यही होता है, मतलब आप इसमें वो आपका ऑप्शन चूज कर सकते हो जो बेसिकली आपको करना है, जो बेसिकली आपको करना है आप इसमें ऑप्शन चूज कर सकते हो। कहने का मतलब क्या है कि आप इसमें अपने मन चाहे सब्जेक्ट को भी चूज करके पहले कर सकते हो। <coughs> कैसे कर सकते हो देखो जरा, देखिए लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बताता हूँ आपको। चलिए देखिए चूज एग्जाम करेंगे, मैं जाऊँगा सिविल सर्विस CSAT के ऊपर। चलिए सबसे पहले सारा सब्सक्रिप्शन, फिर video courses, test courses and <coughs> micro versus micro courses. Clear? सबसे पहले यहाँ पे दस डिजिट का मोबाइल नंबर डाल के you have to register yourself. Clear? तो टीम आपसे जुड़ेगी, कॉल में व्हाट्सअप जैसा आप चाहेंगे वैसे ही आपसे जुड़ा जाएगा। ठीक है, देखिए मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करूंगा सबसे पहले मैं। जैसे पूरा बंडल पैंतीस सौ बासठ रुपए का थ्री फाइव सिक्स टू का पूरा बंडल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बट मुझे ये नहीं करना, मुझे ये नहीं करना, तो मुझे क्या करना है, मुझे सिर्फ और सिर्फ नंबर सिस्टम करना है, क्योंकि नंबर सिस्टम इंपॉर्टेंट है, आ भी रहा है। ठीक है, तो नंबर सिस्टम करना तो कितने रुपए का बेटा नंबर सिस्टम, तीन सौ चौबीस रुपए का। दस लेक्चर मिल रहे हैं, एक घंटे से डेढ़ घंटे का मिनिमम लेक्चर है, नो वेब नोट्स है, और आपके पास क्या है four twenty three multiple choice question देखने को मेरे को मिल रहे हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट क्या है मेरे पास, सिंप्लीफिकेशन की बात करूं, क्या है मेरे पास एक सौ चौदह रुपए का सिंप्लीफिकेशन है पूरा, चार लेक्चर्स हैं, एक वेब नोट्स है और एक सौ सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पुराने क्वेश्चंस की आपकी कंपाइलेशन है, मतलब इसमें प्रीवियस ईयर भी है और इसको टेस्ट के तरह भी आप दे पाएंगे। जब आप आएंगे जुड़ेंगे तब पता चलेगा आपको कि पंद्रह बीस क्वेश्चन उठाओ, ऑनलाइन एक टेस्ट की तरह आप इसको दे सकते हैं। ठीक है, वेब नोट्स में क्या होगा, जो रिसोर्सेज का काम था वो यहाँ पे वेब नोट्स को सौंप दिया गया कि भैया आप बताइए चैप्टर के बारे में कि क्या है इसमें। एक सौ चौदह रुपए का सिर्फ, ठीक है, जैसे परसेंटेज हो गया आपका, परमुटेशन कॉम्बिनेशन, ठीक है, ये हमने जो भी किया बेसिकली बोर्ड में वाला देखो, ये बोर्ड में सिंप्लीफिकेशन के अंडर ही था ये, ठीक है। Permutation combination, time and distance हो गया, एवरेज हो गया, number series, line chart, ratio, proportion, time and work, mensuration, problem ages, LCM, HCF, data table, data sufficiency, ये सारे के सारे टॉपिक्स माइक्रो कोर्स के रूप में अवेलेबल हैं। आप चाहें कोई पर्टिकुलर टॉपिक भी किसी टाइम भी कर सकते हैं। क्लियर? लिंक आपको माइक्रो कोर्स का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेगा। क्लियर? इसी तरीके से जैसे मैं बात करूं नेक्स्ट मेरे पास क्या है, लॉजिकल रीजन का एनालिटिकल एबिलिटी, इसका भी <coughs> पूरा का पूरा टॉपिक वाइज, और देखो छह मिनट का ट्रायल हर वीडियो के साथ दिया हुआ। अगर आपको किसी वीडियो को देखना है, उसकी डिस्क्रिप्शन देखनी है, कैसे पढ़ाया हुआ है, क्या चीज़ उसमें कैसा मतलब वे ऑफ टीचिंग क्या है, तो बेसिकली आप कहाँ से देख पाएंगे, आप छः मिनट के ट्रायल से स्टूडेंट्स इसको देख सकते हैं। क्लियर? इसी तरीके से रैंकिंग एंड ऑर्डर आपका, रैंकिंग एंड ऑर्डर से तो भाई हर साल आपको क्वेश्चन ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पूछ रहा है। क्लियर? जैसे इंक्लूड स्टेटमेंट है और कंक्लूजन हो गया आपका, डायरेक्शन सेंस हो गया, सिलोजिज्म, हर एक चैप्टर का आपको माइक्रो कोर्स अवेलेबल कर दिया गया है। क्लियर? ठीक है जी। इसके साथ क्या है आपके पास, फिर है मेरे पास इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन। क्या इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन में चार सौ बारह रुपये का इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है, आपको थ्री फोर्टी एट रुपीज़ का मिल रहा है और सिक्सटी फाइव रुपये का सिर्फ आपको वर्ड बिल्डिंग एंटोनिम या सिनोनिम देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। क्लियर? नेक्स्ट देखिए क्या है, मैं फिर आपको वही चीज़ कहूंगा, ये वो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने जीएस के साथ CSAT को भी इक्वली महत्व दिया, मतलब इक्वल इन्होंने वेटेज दी CSAT के साथ, किसको, आपकी जीएस के साथ CSAT को। जैसे बात करूं स्पर्श ने 51 rank all over India acquire किया था, अर्नव का 56 रैंक, जतिन का 91, और बहुत सारे स्टूडेंट्स थे। क्लियर? मेरी बात नहीं आप मानोगे तो प्लीज देखो, ये एक अधिकारी ने लिखे हैं, ये एक आईएएस ऑफिसर जो बच्चा यहाँ से बन के जा चुका है ना, ये उसके शब्द हैं। प्लीज इन शब्दों को देखिए, पढ़िए और कुछ सीखिए और abhimanu IAS से जुड़िए। आपको डिस्क्रिप्शन में दिया होगा फुल कोर्स का लिंक, ऑनलाइन और ऑफलाइन बोथ, माफ़ कीजिएगा, ऑनलाइन और ऑफलाइन बोथ, आपके माइक्रो कोर्स का लिंक और आपके व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.